हमेशा से अपनी प्रोफेशनल लाइफ से ज्यादा अपनी पर्सनल लाइफ के लिए सुर्खियों में रहने वाले बॉलीवुड एक्टर करण सिंह ग्रोवर अपना 38वां जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। करण ने अपने लाइफ में काफी अप्स एंड डाउन्स देखे हैं। बर्थडे के खास मौके पर आपको दिखाते हैं करण के लाइफ से जुड़े कुछ अनसुने किस्से। छोटे पर्दे से बड़े पर्दे तक का सफर तय करने वाले करण सिंह ग्रोवर अपना 37वां बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। करण की जितनी रियल लाइफ इंटरेस्टिंग है, उतनी ही उनकी रियल लाइफ भी काफी इंटरेस्टिंग है। करण सिंह ग्रोवर का जन्म पंजाबी सिख परिवार में 23 फरवरी 1982 को हुआ था। करण ने टीवी पर एक्टिंग की शुरुआत साल 2007 में सीरियल दिल मिल गए से की थी। दिल मिल गए के बाद 2012 में करण कबूल है में एक रोमांटिक रोल में नजर आए थे। इसी दौरान करण की पहली शादी 2008 में टीवी एक्ट्रेस श्रद्धा निगम से हुई थी, लेकिन उनका रिश्ता 6 महीने भी ना चला और दोनों का तलाक हो गया। तलाक के बाद एक बार फिर करण की जिंदगी में प्यार ने दस्तक दी और इस प्यार का नाम था जेनिफर विंगेट, जो टीवी दुनिया की सबसे खूबसूरत स्टार तो थी ही, वहीं करण की को स्टार भी थी।
ये रात ठहर जाए तुझ
काफी टाइम डेट करने के बाद दोनों ने 2012 में शादी कर ली,
में ही कहीं
लेकिन किस्मत को शायद उनका साथ भी पसंद आया और 2 साल के बाद करण और जेनिफर हमेशा के लिए अलग हो गए।
करके दिखा दूंगा।
छोटे पर्दे पर धमाल मचाने के बाद करण बॉलीवुड की गलियों में अपनी किस्मत आजमाने निकल पड़े और काफी मेहनत के बाद उनकी झोली में मूवी अलोन आई। मूवी में उनके ऑपोजिट बिपाशा बसु थी।
चांद आसमानों से।
शूटिंग के सेट पर दोनों में नजदीकियां बढ़ी और कपल की डेटिंग की खबरें सामने आने लगी। करीब एक साल डेटिंग के बाद बिपाशा और करण ने 2016 में शादी कर ली। दोनों ने पंजाबी और बंगाली रीति रिवाज से शादी की थी। दोनों की शादी काफी धूमधाम से हुई थी। दोनों शादी में एक साथ काफी प्यारे लग रहे थे और आज अपनी हैप्पी मैरिड लाइफ को काफी एंजॉय करते हैं।
ख्वाब
अलोन के बाद करण हेट स्टोरी 3 में नजर आए। इस फिल्म में करण ने जबरदस्त एक्टिंग की थी, साथ ही रोमांस का तड़का भी लगाया था।
आंखों से आंखें मिला के चुरा लूं तेरे ख्वाब मैं।
उसके बाद 2018 में त्रिदेव में नजर आए, पर करण की किस्मत बॉलीवुड में कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। वैसे हाल ही में करण स्टार प्लस के शो कसौटी जिंदगी में नजर आए थे, पर फिल्मों और टीवी से इन दिनों करण काफी दूर है। करण सोशल मीडिया में काफी एक्टिव रहते हैं और आए दिन अपने लेटेस्ट अपडेट अपने फैंस के साथ शेयर करते रहते हैं। Bureau report, R9 TV।